हाय गाइस, मैं हूं आमरीन। amreenkaashiyana में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं भी एकदम ठीक हूँ। मैं बनाने जा रही हूँ Bread Pizza Pops. चलिए चलते हैं बनाते हैं। इफ्तार के लिए बहुत मज़े की रेसिपी है, बहुत बहुत ज़्यादा अच्छी रेसिपी है। जब आप उसको खाओगे ना तो एकदम पिज़्ज़ा का फ्लेवर आता है, बहुत ज़्यादा मज़े का लगता है। चलिए चलते हैं बनाते हैं।
ये है हमारा Bread Pizza Pops, जो कि बहुत ज़्यादा मज़े का बना था। एकदम पिज़्ज़ा का फ्लेवर आ रहा था और बहुत प्यारा, मतलब खाने में बहुत अच्छा था। चलिए चलते हैं बनाते हैं। उसके लिए मैंने एक पैन लिया है, उसमें दो बड़े चम्मच तेल गरम करने के लिए रख दिया है और एक चौथाई चम्मच ज़ीरा डाला है। जब ज़ीरा अच्छे से चटकने लगेगा तब मैंने यहाँ पे लहसुन डालना था, पर मैं भूल गई थी। मैंने यहाँ पे प्याज डाल दिया था एक चौथाई कप चॉप करा हुआ, और उसको थोड़ा सा बस एक मिनट के लिए बस सौते किया है। सौते करने के बाद में मैंने इसमें डाल दिए टमाटर। एक चौथाई कप ही टमाटर डाला है। मैं अभी भी भूली बैठी थी लहसुन को। फिर मैंने यहीं पे एक किनारे पे ऐसे तेल था उसी में मैंने डाल दिया था, पर ये सौते हो गया था थोड़ा सा। एक चम्मच के करीब बिल्कुल चॉप करा हुआ लहसुन डाला है और उसको हल्का सा ऐसे तेल में सौते किया है। उसके बाद मिक्स करके सौते कर दिया है, वो हो गया था। और बस सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करके और इसको थोड़ा सा भूंजेंगे। भूनने के बाद में मैंने यहाँ पे ऐड किया है एक चौथाई cup corn. अगर आपको कॉर्न नहीं पसंद है तो आप इसके स्किप भी कर सकते हो। अगर आपके पास पनीर है तो आप पनीर ऐड कर सकते हो। मेरे पास नहीं थी, मैंने नहीं ऐड किया। एक चौथाई कप चॉप करा हुआ शिमला मिर्च डालेंगे, बिल्कुल छोटे छोटा चॉप करा हुआ था। और आधा चम्मच नमक, सॉरी एक चौथाई चम्मच नमक, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर, आधा चम्मच chilli flakes, एक चौथाई चम्मच काली मिर्ची का पाउडर, एक चौथाई चम्मच के करीब मैंने oregano डाला था और दो बड़े चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे मेयोनीज़ ऐड करी थी, जो कि एगलेस मेयोनीज़ थी। आप यहाँ पे चिकन का भी बना सकते हो और आलू का भी बना सकते हो। उसके बाद मैंने यहाँ पे दो बड़े चम्मच मैंने यहाँ पे पिज़्ज़ा पास्ता सॉस ऐड किया था और दो बड़े चम्मच के करीब ही मैंने मोज़रेला चीज़ भी ऐड कर दी थी। ऐड करके सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। थोड़ी थोड़ा सा बस मिक्स करना है, क्योंकि मुझे शिमला मिर्च को ज़्यादा पकाना नहीं है, चीज़ पड़ा हुआ है, चीज़ जलने लग जाएगा, तो इसके वजह से मुझे बस थोड़ा सा मिक्स करना है ताकि चीज़ और मेयोनीज़ और सारे सॉसेस सब एक में मिक्स हो जाए। और ये हमारी बन के रेडी हो गई है stuffing. कितनी मज़े की लग रही है ना, और बहुत अच्छी स्मेल आ रही थी जब मैं पका रही थी तब। और इसके बाद मैंने इसको साइड पे कर दिया थोड़ा सा ठंडा होने के लिए। मैंने एक ब्रेड ली है, उसको एक ढक्कन के हेल्प से मैंने ऐसे कट कर लिया था, इसको अच्छे से वॉश कर लिया था, सुखा लिया था, फिर कट किया था। कट करके जो साइड का किनारा निकला है ना, इसको फेंकेंगे नहीं, इसी को मैंने पीस के और ब्रेड क्रम्ब बना लिया था।
सारे मतलब मैंने आठ ब्रेड का बनाया था, आठों का जो किनारा निकला था ना उससे बहुत सारी ब्रेड क्रम बन गई थी और उसको बस नॉर्मल ग्राइंडर जार में डाल के और बस ग्राइंड करके ब्रेड क्रम बना लिया था। सारी ब्रेड्स को मैंने ऐसे कट कर लिया। फिर एक साइड मैंने लगाया है मेयोनीज़, एक साइड मैं लगाऊंगी पिज़्ज़ा पास्ता सॉस। उसके बाद में चम्मच की हेल्प से अच्छे से ब्रेड के ऊपर स्प्रेड कर दूंगी। उसके बाद मैंने जो stuffing बनाई थी वो stuffing मैं यहाँ पे ऐड कर दूंगी, अपने अकॉर्डिंग आप ऐड कर सकते हो। यहाँ पे आठ मेरा छः पॉप्स बन गए थे मेरे इतने stuffing में। और फिर इसके बाद में अगर आइसक्रीम स्टिक नहीं है तो आप ऐसे ही इसको बस ढक के और वो फ्राई कर सकते हो। पर मैंने पास आइसक्रीम स्टिक थी, बीच में आइसक्रीम स्टिक डाला और बंद कर दिया। पर मैं भूल मैं यहाँ पे भूल रही थी, मोज़रेला चीज़ मैंने नहीं ऐड करी थी, अलग से थोड़ा सा अलग से भी ऐड कर देती हूँ, उसे थोड़ा सा और चीज़ी चीज़ी हो जाएगा। यहाँ पे और ऐड करा है, ऐड करने के बाद में फिर ढका है इस ब्रेड से। आप चाहो तो यहाँ पे भी oregano chilli flakes add कर सकते हो, पर मैंने नहीं ऐड किया, मैंने सिर्फ चीज़ ऐड की है। उसके बाद में इसको साइड पे कर दिया, सारे ऐसे ही बना लिए थे। उसके बाद मैंने एक चौथाई कप मैदा लिया है और एक चौथाई चम्मच नमक, एक चौथाई चम्मच chilli flakes, एक चौथाई कप पानी लिया है। अच्छे से इसको थोड़ा थोड़ा सा करके डाल के और पूरा पानी डाल देंगे। इससे हमारी बहुत जो Slary बनी थी, Slary बहुत ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं बनी थी, बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं बनी थी। और बहुत पतला नहीं करना है ताकि वो ब्रेड घुल जाएगी और कोट नहीं हो पाएगा। बस अच्छे से इसको फेंट लिया है और इसमें कोई भी लम्स नहीं रहना चाहिए। उसके बाद मैंने दोनों साइड से अच्छे से और चारों तरफ जो सील है इसकी वो लगा दी और लगा के बस ब्रेड क्रम में डाल दिया है। और अच्छे से इसको दोनों हाथ की हेल्प से बहुत अच्छे से इसको सारे में कोट कर लेंगे ब्रेड क्रम में, ताकि साइड्स ना खुले। अगर साइड्स खुल जाएगी तो जो मसाला है वो निकलने लगेगा और तेल में फैल जाएगा। इसके वजह से बस दोनों साइड से ब्रेड से बस हाथ की हेल्प से ऐसे दबा के और बिल्कुल अच्छे से कोट कर लेंगे। ये देखो गाइस, हमारा बन के रेडी हो गया है। सारे को ऐसे ही बना लेंगे। उसके बाद तेल गरम करने के लिए रख दिया है। तेल बहुत ज़्यादा भरना नहीं है, नहीं तो आप संभाल नहीं पाओगे क्योंकि बहुत सॉफ्ट हो रहा था। और इसको मैंने 10 से 15 मिनट के लिए फ्रीज़र में भी डाला था। फ्रीज़र में डालने से थोड़ा सा ये टाइट होना स्टार्ट हो गया था। और इसके बाद मैंने ऑयल में संभाल संभाल के डाल दिया सारे।
जब एक साइड से अच्छे से सिक जाएगा तो दोनों साइड से डाल दिया है। हाई फ्लेम पे यहाँ पे सेका है, आ, क्योंकि यहाँ पे अंदर की stuffing तो पकी थी, बस मुझे ऊपर की जो कोटिंग है उसी को पकानी थी। और यहाँ पे हमारा बहुत जल्दी से बन के रेडी हो जाएगा। आप इसे रात से बना के रख सकते हो और अफ्तारी के टाइम में फ्राई कर लो। आ, ये बहुत ज़्यादा अच्छा है क्योंकि अफ्तारी के टाइम में बहुत ज़्यादा भीड़ रहती है और अब जल्दी जल्दी नहीं बन पाता है। ये देखो मैं खोल के दिखाती हूँ, बहुत अच्छी इसमें से स्मेल आ रही थी यार, मैंने तो उसी टाइम खा लिया था और ये इतनी ज़्यादा मज़े की लग रही थी ना, ये देखो एकदम फुल चीज़।
आई होप आप लोगों ने मेरी वीडियो देखी होगी। अगर मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो लाजमी ट्राई करना और इफ्तार में ज़रूर बनाना। अगर अच्छी लगी है तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा मेरे चैनल को। मेरे दोनों चैनल को बहुत सारा प्यार दीजिएगा। amreenkaashiyana, amreenkaashiyana व्लॉग्स। मिलते हैं आपको एक कल एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।